नमस्ते जी, कैसे हैं आप? दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे नंदी के कानों में सिर्फ दो शब्द कहने से हमारे मनोकामना होते हैं पूर्ण। सर्वप्रथम दोस्तों याद रखिए, मंदिर में कदम रखते ही अपने हाथ पैर धो लीजिए। मंदिर में कदम रखते ही सबसे पहले दर्शन मिलता है नंदीश्वर का। मंदिर के भीतर जाने से पूर्व परिक्रमा लगाना ना भूलें। महादेव के मंदिरों की अर्ध परिक्रमा लगाई जाती है। मंदिर की आधी परिक्रमा यानी कि मंदिर के आधे तक चले फिर वापस मुड़े, यह एक परिक्रमा कहलाएगा। इस तरह तीन परिक्रमाएं लगाएं। परिक्रमा लगाते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि नंदी और शिवलिंग के बीच के रास्ते से परिक्रमा ना लगाएं, यानी नंदी के मुख के सामने से परिक्रमा ना करें। यह इसलिए क्योंकि नंदी और शिवजी के बीच कोई नहीं जा सकता। अब मंदिर में प्रवेश करते हैं। प्रवेश करने से पहले नंदी को नमन करें। शिवलिंग का दर्शन सर्वप्रथम नंदी के दोनों सींग के बीच से करें। नंदी के एक सींग पर अपने दाहिने हथेली के अंगूठे को रखकर दूसरे सींग पर अपने दाहिने हथेली के बाकी चार अंगुलियों को रखकर यह त्रिकोण आकार जो बनता है, इसके थ्रू आप शिवलिंग को देखेंगे। इसके बाद आप मंदिर प्रवेश करें, घंटी बजाएं। शिव मंदिर में आपको गणेश जी दर्शन देते हैं तो सर्वप्रथम गणेश जी की विधिवत पूजा करें। अब आप शिवलिंग की आप विधिवत पूजा करें। फिर जब आप दर्शन करके पूजा करके मंदिर से बाहर आएं तो नंदी के सामने एक दिया अवश्य जलाएं। नंदी जी को फूलों की माला चढ़ाएं, प्रसाद में फल चढ़ाएं। यहाँ भी ध्यान कीजिए कि नंदी के मुख के सामने खड़े होकर पूजा ना करें। आप तो ये बात जानते हैं कि भगवान शिव महान तपस्वी हैं, इसलिए वे हमेशा समाधि में बैठे रहते हैं, लेकिन वे बंद आंखों से भी संपूर्ण जगत के संचालन में सहयोग करते हैं, जबकि नंदी चैतन्यता का प्रतीक है, जो खुले आंखों और खुले कान से व्यक्त अव्यक्त बातों का भान करता है। भगवान शिव की तपस्या में किसी प्रकार का विघ्न ना पड़े, इसलिए नंदी चैतन्य अवस्था में उनके तपोस्थल के बाहर तैनात रहते हैं। जो भी भक्त भगवान शिव के पास अपनी समस्या लेकर आता है, नंदी उन्हें वहीं रोक लेते हैं। किसी बाहरी विघ्न से शिवजी की तपस्या भंग ना हो, इसलिए भक्त भी अपनी बात नंदी के कान में कह देते हैं और शिवजी के तपस्या से बाहर आने पर नंदी उन्हें भक्तों की सारी बातें जस की तस बता देते हैं। भक्तों को यह भी विश्वास रहता है कि नंदी उनकी बात शिवजी तक पहुंचाने में कोई भी भेदभाव नहीं करते और वे शिवजी के प्रमुख गण हैं, इसलिए शिवजी भी उनकी बात अवश्य मानते हैं। नंदी के दाएं तरफ खड़े हो जाएं। नंदी के बाएं कान को अपने दाएं हाथ से बंद करके उनके दाहिने कान में अपनी मनोकामना व्यतीत कर दें। मनोकामना व्यतीत करने से पहले नंदी के कानों में सबसे पहले कहना चाहिए ओम नमः शिवाय या हरिओम या बम बम भोले या हर हर महादेव। इस तरह सर्वप्रथम शिव जी की जयकारे लगाएं, तभी अपनी मनोकामना व्यतीत करें। इस तरह अपनी मनोकामना व्यतीत करने के बाद उनके पूंछ को नमन करके उनकी विदा लें। दोस्तों, इन्हीं बातों का ख्याल हमेशा रखें जब भी आप शिव मंदिर में जाएं। हर हर महादेव।